इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार सामने निकल के आ रहे हैं, जहाँ पर एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी अपडेट्स आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएँगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। सभी बड़ी खबरें जानना आप लोगों के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। दरअसल दोस्तों पहली बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें, विपक्षी एकता की बड़ी बैठक से खबर सामने निकल के आ रही है। दोस्तों तमाम दिग्गज नेता जुटने लगे हैं बेंगलुरु में। जी हां दोस्तों, खबर आप लोगों को बताते चले, इस बैठक से राहुल गांधी को लेकर के एक बड़ी अपडेट सामने निकल के आ सकती है, उनको लेकर के एक ऐलान देखने को मिल सकता है। बताते चलें, पटना में 23 जून को हुई विपक्षी एकता की बैठक के बाद अब एक बार फिर सभी विपक्षी दल एक साथ महाबैठक करने के लिए तैयार हैं। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में सभी दल जुटने लगे हैं, जहां पर कम से कम 24 राजनीतिक दलों के नेता शामिल होंगे बैठक में। बेंगलुरु में 17 और 18 जुलाई के दो दिन देश की राजनीति के लिए काफी अहम माने जा रहे हैं, क्योंकि अब विपक्षी दलों की दूसरी बैठक का आयोजन हो रहा है, जिसमें सभी नेता 2024 के लोकसभा चुनावों में भाजपा के खिलाफ एकजुट होकर के लड़ने के लिए अपनी रणनीति तैयार करेंगे और यहां पर सीटों के बंटवारे को लेकर के भी एक बड़ा फैसला किया जा सकता है। और इतना ही नहीं, खबर यह भी सामने निकल के आ रही है कि राहुल गांधी को लेकर के भी इस विपक्षी एकता की बैठक में बड़ा ऐलान देखने को मिल सकता है। दरअसल दोस्तों बताते चले, मानहानि में सजा के बाद राहुल गांधी की संसद की सदस्यता चली गई, जिसके कारण उनके चुनाव लड़ने पर यहां पर संशय है। और वहीं राहुल गांधी के वकीलों का मानना है कि राहुल गांधी को पीएम कैंडिडेट घोषित किया जा सकता है, क्योंकि उनको पूरी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट से राहुल गांधी की सजा पर रोक जरूर लगेगी और उनको सुप्रीम कोर्ट से न्याय मिलेगा। ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि बड़ी अपडेट है। अगर आप लोग भी राहुल गांधी के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगली खबर बताते चलें, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल का राज्यसभा में अध्यादेश को लेकर के बड़ा दावा, कांग्रेस पार्टी ने कर दिया है भाजपा के साथ बड़ा खेला। जी हां दोस्तों, क्या कुछ ताजा आंकड़े हैं आप लोगों को बताएँगे। केंद्र के अध्यादेश के खिलाफ आम आदमी पार्टी को मिला है कांग्रेस सहित कई दलों का साथ। खबर आप लोगों को बताते चलें, दिल्ली में प्रशासनिक सेवाओं से जुड़े केंद्र के अध्यादेश के खिलाफ आम आदमी पार्टी का समर्थन लगातार बढ़ता ही जा रहा है। इस मुद्दे पर अपना रुख साफ करते हुए कांग्रेस ने कहा है कि वह दिल्ली में सेवाओं के नियंत्रण से संबंधित केंद्र के अध्यादेश का संसद में समर्थन नहीं करेगी। कांग्रेस के महासचिव के सी वेणुगोपाल ने इस बात का ऐलान किया है। और वहीं बताते चलें, इस अध्यादेश के खिलाफ आम आदमी पार्टी को समर्थन देने वाली पार्टियों में कांग्रेस के अलावा टीएमसी, भारत राष्ट्र समिति, समाजवादी पार्टी, झारखंड मुक्ति मोर्चा, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई, शिवसेना, उद्धव ठाकरे का गुट, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, जनता दल यूनाइटेड, राष्ट्रीय जनता दल, डीएमके जैसे तमाम दल यहाँ पर शामिल हैं जो राज्यसभा में अरविंद केजरीवाल का समर्थन करेंगे। बताते चले, मानसून सत्र में केंद्र सरकार 21 बिल लेकर के आएगी, जिसमें दिल्ली में अफसरों के ट्रांसफर पोस्टिंग के अधिकार से जुड़े अध्यादेश का मामला भी शामिल है। बताते चले, राज्यसभा के अभी सदस्यों की संख्या दो सौ सैंतीस है, इनमें से पाँच नामित सदस्य हैं, यानी कि यहाँ पर बहुमत के लिए आंकड़ा 117 का बनता है, जो कि एनडीए के पास नहीं है। इसी को लेकर के केजरीवाल का कहना है कि उन्होंने यहाँ पर आंकड़ा जुटा लिया है और उनके आंकड़े के अनुसार राज्यसभा के अंदर ये अध्यादेश गिरना तय है। ये यहाँ पर इस समय की बड़ी अपडेट सामने निकल के आई दोस्तों। एक और बड़ी खबर बताते चलें, कांग्रेस पार्टी ने उतार दी है अपने तमाम दिग्गज वकीलों की फौज भाजपा के खिलाफ। क्या कुछ है पूरी खबर? बीजेपी के अंदर हड़कंप सा माहौल है। खबर आप लोगों को बताते चलें, देश में फिलहाल यूनिफॉर्म सिविल कोड पर चर्चा जारी है। संसद के मानसून सत्र में सरकार यूसीसी पर ड्राफ्ट पेश कर सकती है। ऐसे में कांग्रेस भी इस मुद्दे पर अपना मत रखने की अब तैयारी कर रही है। पार्टी के कानूनी सलाहकार नेताओं ने एक बड़ी बैठक की है। ऐसा माना जा रहा है कि इस बैठक में कांग्रेस का यूसीसी को लेकर के क्या मत रहेगा, इस मुद्दे पर गहराई से चर्चा हुई है। बैठक में वरिष्ठ कांग्रेस नेता और अधिवक्ता पी चिदम्बरम, सलमान खुर्शीद, अभिषेक मनु सिंघवी, विवेक तन्खा, केटीएस तुलसी, मनीष तिवारी जैसे नेता शामिल रहे। इस बैठक के बाद कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को रिपोर्ट दे दी गई है पूरे मामले पर। ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि केंद्र सरकार के द्वारा यूसीसी पर ड्राफ्ट पेश किया जाएगा मानसून सत्र में। उससे पहले कांग्रेस पार्टी ने यहाँ पर पूरी तैयारी कर ली है कि पूरे मामले पर उसका क्या रुख रहेगा। इसको लेकर के तमाम वरिष्ठ अधिवक्ताओं ने एक बड़ी बैठक की है और पूरी रिपोर्ट भी कांग्रेस के अध्यक्ष को सौंप दी गई है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर बताते चलें, राहुल गांधी की जिस कानून की वजह से संसद की सदस्यता गई, अब वही कानून बीजेपी नेताओं पर होने लगा लागू। जी हाँ दोस्तों, क्या कुछ है पूरी खबर बताते चलें। महबूबा मुफ्ती ने न्यायपालिका से मुसलमानों पर असम के मुख्यमंत्री की टिप्पणी पर स्वतः संज्ञान लेने का आग्रह किया है। पीडीपी की मुखिया महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि असम के सीएम हिमंत बिस्व शर्मा के द्वारा महँगाई के लिए मुसलमानों को जिम्मेदार ठहराना, बेरोजगारी और मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने में भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार की पूरी तरह से विफलता को दर्शाता है। जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा है कि जब न्यायपालिका ने भ्रष्टाचार पर सवाल उठाने के लिए कांग्रेस के नेता राहुल गांधी के खिलाफ कार्रवाई की तो उसे सीएम शर्मा की टिप्पणियों पर भी स्वतः संज्ञान लेना चाहिए। मुफ्ती ने आगे कहा है कि जबकि न्यायपालिका ने भ्रष्टाचार पर वैध सवाल उठाने के लिए राहुल गांधी के खिलाफ त्वरित कार्रवाई कर दी, तो बीजेपी नेताओं के लिए क्या अलग कानून लागू होता है।
लेकिन उन्हें असम के सीएम के आग भड़काने वाले बयानों पर स्वतः संज्ञान लेने से आखिर कौन रोक रहा है, ये यहाँ पर महबूबा मुफ्ती ने बातें कही हैं कोर्ट के लिए। इसके साथ ही उनका कहना है कि अगर जिस कानून की वजह से राहुल गांधी की संसद की सदस्यता गई मानहानि के मामले में, उस हिसाब से तो यहाँ पर हिमंत बिस्व शर्मा के खिलाफ भी मानहानि का मामला बनता है, क्योंकि उन्होंने भड़काऊ बयान दिया है, मुसलमानों को लेकर के अपमानजनक बातें कही हैं, इसलिए उनकी भी सदस्यता रद्द की जाए और कोर्ट स्वतः संज्ञान ले। ये यहाँ पर कहना है जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती का। एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। महाराष्ट्र की राजनीति में उथल पुथल लगातार जारी है। बड़ी अपडेट आ रही है। शरद पवार से अचानक मिलने पहुंचे हैं अजीत पवार और उनके गुट के आठ मंत्री। एनसीपी में बगावत के बाद महाराष्ट्र की राजनीति में एनसीपी में बगावत के बाद महाराष्ट्र की राजनीति में उथल पुथल लगातार जारी है। इन सब के बीच में महाराष्ट्र से बड़ी खबर सामने आई है। एनसीपी से बगावत कर महाराष्ट्र एनडीए की सरकार में शामिल होने वाले अजीत पवार गुट के विधायक शरद पवार से मिलने पहुंचे हैं। इसमें सभी मंत्री शामिल रहे और यहां पर इसके बाद अटकलों का बाजार एक बार फिर से गर्म हो गया है कि क्या अजीत पवार एक बार फिर से पलटी मारने के लिए तैयार हैं। इस समय की दोस्तों आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थीं, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन सभी बड़ी खबरों को, मुख्य समाचारों को अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिएगा ताकि आप सभी के दोस्त भी खबरों को जान सकें। और चैनल पर न है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।